अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. मैं हूं Mamoona Naz और आज हम लोग बना रहे हैं बहुत ही मज़े का डिज़र्ट Oreo Delight। और मज़े की बात यह है कि बहुत ही जल्दी ये रेडी हो जाता है टू इंग्रेडिएंट्स के साथ। हम इसको जल्दी से जो है वो इस डिज़र्ट को बना सकते हैं। तो इसके लिए मैंने लिए है टू बिस्किट्स वाले ट्वेल्व पैक लिए हैं ओरियो के और इनको क्रश कर लिया है। कोई सी भी व्हिप क्रीम ले लें आप, एक कप व्हिप क्रीम ली है और इसको इस तरह से हमने व्हिप कर लेना है तीन से चार मिनट। तीन से चार ठंडी होनी चाहिए, फ्रीज़र से निकाल के आपने इसको इस तरह से व्हिप कर लेना है तो बहुत जल्दी ये व्हिप हो जाएगी। तीन से चार मिनट तक देखिए कितनी ज़बरदस्त सी ये व्हिप हो चुकी है। इजी टू मेक है। इस तरह से कोई भी पैन ले लें आप अच्छा सा, ताकि इसकी लेयर लगा सके। ये जो क्रश किए हुए ओरियो थे इसकी एक लेयर लगा देंगे हम और फिर इसके ऊपर हमने हाफ़ कप मिल्क ले लेना है। अगर आप चाहें तो उसमें कोको पाउडर डाल के इसके ऊपर पोर कर दें और दो से तीन मिनट तक इसको सेट होने के लिए रख दें। उसके बाद आपने व्हिप क्रीम के साथ एक लेयर लगा लेनी है इस तरह से, ये देखिए। और फिर डेकोरेशन के लिए जो, अ, बिस्किट्स हमने क्रश किए थे वो हम इसके ऊपर डाल देंगे। एक से दो घंटे तक हम इसको रेफ्रिजरेटर में रखेंगे और फिर उसके बाद हम सर्व करेंगे। बर्थडे पार्टीज़ में जो मेन्यू होता है उसमें बहुत ही अट्रैक्टिव लगती है और बहुत क्विक जो है वो रेडी हो जाती है। इसी तरह से मैंने ओरियो शेक बनाया था, अबीर ने बहुत ही ज़बरदस्त ओरियो शेक बनाया था। उसकी रेसिपी जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक शेयर कर दूँगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।